राजस्थान के बाड़मेर के भीमड़ा गांव में गुरुवार रात करीब नौ बजे वायुसेना का एक fighter jet MiG twenty one Bison crash हो गया।
हवाई जहाज गिरने से यहाँ पे लगभग पंद्रह फीट फीट तक गहरा गड्ढा हो चुका है।
धमाका इतना तेज था कि आसपास के तीन किलोमीटर तक आवाज सुनाई दी। आधा किलोमीटर तक फैले मलबे में चारों तरफ आग लगी थी और हादसे में विमान में सवार दोनों pilot wing commander M Rana और पायलट लेफ्टिनेंट अद्वितीय बल शहीद हो गए। एम राणा हिमाचल प्रदेश के मंडी के रहने वाले थे, जबकि अद्वितीय बल जम्मू कश्मीर के रहने वाले थे। देर रात एयरफोर्स ने घटनास्थल के आसपास से करीब आधा किलोमीटर इलाके को कब्जे में ले लिया। एयरफोर्स बिखरे हुए मलबे को इकट्ठा करने और घटना की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। बता दें कि मिग इक्कीस ने उत्तरलाई से उड़ान भरी थी और बाड़मेर के भीमड़ा के पास अचानक विमान में तकनीकी खराबी आ गई। बताया जा रहा है कि मिग रेत के एक टीले पर जाकर क्रैश हो गया, जहां करीब दस से पंद्रह फीट का गहरा गड्ढा हो गया। फ्यूल होने की वजह से इसमें आग लग गई। दोनों पायलट विमान से इंजेक्ट हो पाते इससे पहले ही वह आग के गोले में तब्दील हो गया। भीमड़ा गांव के निवासी ओम प्रकाश ने बताया कि रोज की तरह लोग खाना खाने के बाद सोने की तैयारी में थे। इतने में आसमान में आग का गोला दिखाई दिया और कुछ देर बाद ये तेज धमाका हुआ। यह देखकर गांव वाले घटनास्थल की ओर दौड़े और मौके पर आग की लपटें उठ रही थी और पास में ही दो लोगों की डेड बॉडी पड़ी थी।
हवाई जहाज गिरने से यहाँ पे लगभग पंद्रह फीट फीट तक गहरा गड्ढा हो चुका है।
हादसे करीब पैंतालीस मिनट बाद पुलिस और सेना के अधिकारी मौके पर पहुंचे। इस प्रकार राजस्थान के बाड़मेर में हुए फाइटर जेट क्रैश में दो पायलट शहीद हो गए। इसमें विंग कमांडर एम राणा और फाइटर लेफ्टिनेंट अद्वितीय बल शहीद हो गए।